नमस्कार मैं हूँ सोनिया और आप देख रहे हैं कारिक्रम आध्यात में ज्यान चर्चा तो आईए शुरुआत करते हैं कारिक्रम की और जानते हैं विचार जगत गुरु तत्व दर्शी संत रामपाल जी महराज बनाम परम पूज्य संत महामंड लेश्वर स्वामी ग्यानानजी के विचार महराज जी श्रीबत भगवत गीता जी का ग्यान किस ने बोला? गीता का ग्यान तो इसमें कोई किसी भी तरह का है ही नहीं विचार कि अलब भगवान श्रीक्रिष्ण गीता के उपदेश्टा हैं गीता के वक्ता हैं और महरशी वेदवियास ने स्वेम ये बात स्विकार करके कही है गीता सुगीता कर्तव्या के मन्नेश शास्त्र विश्टरे या स्वेम पदमनाभस से मुक्पदमाद्धिनिस्रत अहार गीता कुछ जीवन का गीत बनाओ क्यों? क्योंकि ये स्वेम साक्षार पगवान के मुक्कमल से निस्रित निकलिउ हिद्दि वेवानी है तो ये थे स्वामी ज्याननन जी के विचार और आईए आप जानते हैं जगत गुरू तत्वदर्शी संत रामपाल जी महाराज के विचार पुनात्माओ अभी तक आप जिससे भी बात करते हो के श्री गीता जी का ग्यान किसने बोला तुरंद कहते हैं तपाक से कह देते हैं श्री किरसन जी ने बोला इसमें कोई दोराए नहीं है ये बिलकुल अग्यानी है इनको क्या है इनका पता नहीं किसी चीज़ का श्री किरसन जी ने गीता का ग्यान नहीं कहा परमात्मा बोले गीता जी का ग्यान श्री कर्सिन नहीं काल ने कहा गीता जी नमब्र 11 के सलोक नमब्र 32 में गीता ग्यान दाता कहता है मैं काल हूँ और इसमें इन सब सैनाओ का नास करने के लिए परवर्त हुआ हूँ परमेश्वर कबीर देव ने कहा कि मातमा जी क्या श्री करसन काल थे क्या वो नास करते थे किसी का श्री करसन काल नहीं थे श्री करसन जी के पास तो पसू भी आकर के प्यार पाते थे गव्वे में उनके पास बैठी रहती थी दूर जानने दिल नहीं करता था और गवाल बाल और गाओं की सभी नागरिक उन से बहुत अटूट प्यार करते थे क्या काल हो सकता है और गीता जी ग्यान दाता कहता मैं काल हूँ अर्धुन जैसर यो दाजिस से काप रहा है क्या वो श्री करस्ण सतो गुन हो सकता है अब धरम दास अबन्यों के किर्शन काल है तो मर गया तो परमातमा से धरम दास ने कहा कि फिर आप क्या बताना चाहते हो परमेश्वर ने कहा कि मैं ये बताना चाहता हूँ पहले तो ये समझ मातमा जी कि गीता जी का ग्यान बोला किसना है श्रीकर्सन नहीं बोला परमान देते हैं अब प्रमेश्वर कबीर जी के अधार सेद्धा साब को सुनाएगा अब गीता जी के ग्यान की हो सकता कब पड़ी जिस समय कोरों और पांड़ों का युद होने जा रहा था सेना आमने सामने युद के लिए तैयार खड़ी थी अरदुन ने श्रीकर्सन जी से कहा कि आप मेरे रत को दोनों सेनाओं के बीच खड़ा कर दे ऐसा कर दिया गया तो पुन्यात्मों युद क्यों हो रहा था युद हो रहा था कि कौरों और पांडूं का आपस में भाही बटवारा ना हो जा था क्या हुआ था कि दरतराष्टर अंदा था और वो बड़ा था पांडू से पांडू छोटा था छोटा दो भाही थे ये तो दरतराष्टर के सो लड़के हो गए 101 पांडो को राजगदी दे दी अहिस्तनापुर की किसलिए दे दिया गया कि दर्तराष्टर अंदा है ये राज नहीं कर सकता और पांडो गदी पर बठा दिया छोटा भाई अब छोटा भाई का संतान होगी ये पांच जने और बड़े यूदिश्टर को राजगदी पर बठा दिया क्योंकि पता की मर्तु के वाल बड़े पूतर को राजगदी दे दी जाती है ऐसा डविधान था अब फिर दर्तराष्टर के जोहना 101 पूतर हो गए दुर्योदन बड़ा था दुर्योदन ने कहा यूदिश्टर से के हमारा राजगदी क्योंकि मेरे पता जी बड़े हैं और हमारा अधिकार है तो हमें राजगदे अब यूदिश्टर ने कहा भी यूदिश्टर कैसे देदू मुझे पता से प्राप्ट हुआ है और वो तो बात पहले जा चुकी है खत्म हो दी अब तो हमारी परंपरा चलेगी जैसे मैं बड़ा हूँ तो मुझे बेरे पुतर को बड़ा होगा उसको राजगदे से चलता है यह नियम है भी धान है नहीं दिया तो उसने अपने मामा सुकनी से जेकर की शलहा ली किसने दुरियोदने तो सुकनी उनका मामा जी चतुर आदमी था उसने कहा तू ऐसे कर पंड़ों को जुवा खेलने के लिए त्यार कर ले उन्हों जुवा खेलने के लिए त्यार कर ले और ऐसे ही जुवे मेरा फेरी करके और पंडुओं से सारा राज जीत लिया और द्रोप्ति तक को भी जीत लिया और सरत रख दी के बारा वरस तक तो तुम बनवास रहोगे और तेरमा वरस अग्यात रहेगा अगर तेरमे वरस मत तुम मुझे दिखाई देगे कई मिल गए तो 12 वर्स का फिर बनवास रहेगा और उसके बाद तुम्हें तुम्हारा राज्य वापिस कर दिया जाएगा ये सर्त रखिए थी अब वो 12 वर्स और 13 वर्स सारे करका पूरे वापिस आगे दिश्टर अब उन्होंने कहा है मामारा राज्य वापस दे दुर्योदर कहने लेगा ये तो मेरे बाप दादा की संपति है तुझे क्यों दे दूँ तू के मांगए भाग यहां से कहने का भाव यह ऐसे उनका भाही बटवारा नहीं हुआ दुर्योदर ने कहा कि ये तेरे मताकत रहते युद करके ले ले अब जब ये विनास होने को जा रहा था तो रिष्टेदार बीच बिचाओ करते हैं बीच बचाओ आकर करते हैं सभी रिष्टेदार आए मीटिंग कई बार मीटिंग होई पंचायत होई नहीं माने बगवान स्री किरसन भी तीन बार शांती दूद्ध बन कर गया क्योंकि भगवान शिरी किर्सन की बेहन सुब्द्रा अर्जून कैबियाई थी यानि वो उनका अर्जून का साला था शिरी किर्सन जी यानि नाती थे वह इसलिए अपने बेहन का घर उज़णते देखकर श्रीकर्शन जी ने भी तीन बार प्रियतन किया कि इनका जगड़ा ना हो और बात सुलट जा जब तीसरी बार श्रीकर्शन जी उनका सुलाख अपस में कंप्रोमाईज कराने गए तो उन्होंने बता जिया कि हम अब टत से मसनी होंगे ब्रियोद्र ने कहा पांडो भी वहीं उपस्ती थी श्रीकर्शन जी ने सोचा कि साइद पांडो मेरे रिष्टेदार हैं, मेरे रिलेटिव हैं इसलिए ये मान रहे हैं कि श्रीकर्शन हमारे साथ है इसलिए हम विज़ाई होंगे ही होंगे और श्रीकर्शन जी की सेना भी हमारे साथ होगी मौत्रा वाली द्वार का वाली तो कहीं इसलिए ये हार ना मान रहे हों इसलिए ना युद से हट रहे हों तो बगवान श्रीकर्शन युद नहीं चाहते थी बगवान श्रीकर्शन ने कहा पांडों और कोरों को भाई सुन लो एक तरफ मेरी सेना होगी एक तरफ मैं हूँगा और तुम्हारी चक मांग लिए जो तुमने ठीक लागे और मैं अथियार भी नहीं उठाऊंगा नहीं हत्था रहूँगा अब ये बात सुनके पांडों के पैरों के नीचे की जमीन खिसकी क्योंकि इतनी बेशर्मी हम कर नहीं सकते सेना मांग ले अपने रिष्टेदार न छोड़ के इतना तो हमने करना पड़ेगा कि हम अपने रिष्टेदार को ही मांगेंगे और दुर्योदन के पास सारी सेना चली जावागी और फिर भगवान के रहे हमाँ अथियार नहीं उठाओ चलो पहले थे सुदर्शन चक करते हैं मारे मुर्दिया करते थे अब वो भी के हमाँ अथियार न ठाओ तो हमारी हार निष्टित है पांड़ों ने एक दम आप आया बात आगी पांड़ों ने कहा कि भगवन हम बाहर मीटिंग से बाहर जाकर कुछ अपना विचार भी मरस कर लेते हैं जो आपने कहा है पांचो पांड़ों बाहर रहागी कुछ देर पास सलाम उसुरा करके उन्होंने कहा कि हम भगवन किरसन से कहते हैं कि हमें पांच गाउं दिला दे हम युद नहीं करेंगी अब श्री किरसन जी को मिटिंग से बाहर बुलाया और प्रार्थना की कि भगवन हमें पांच गाउं दिला दो हम युद नहीं करना चाहते है हमारी इज्जत भी रह जागी और युद भी ना होगा क्योंकि आप नहीं चाहते युद हो श्री करशन की खुशी का ठिकाना नहीं रहा और ये कह करके पांचो पांडो अपने घर आ गए श्री करशन जी खुशी-खुशी से उस मीटिंग में गया जहां सारे पांडो बैठे थे दुर्योदन बैठा था योधा खड़े थे उसकी सेना खड़ी थी कुछ सेनी अंग रखसक खड़े थे श्री करशन जी ने कहा कि दुर्योदन बनगी बात हो गया कंप्रोमाईज और योध टल गया पांडो कहते हैं कि हमें पांच गाउं दिला दो हम योध नहीं करेंगे तो दुर्योदन पांच गाउं दे दे उनको और बाकी राज दे रही रहा अब कहते हैं विनास काले विपरता गुदी जब नास होया करना उट्टी सोचा लाक रादिए अब दुरियोदिन ने सोचा कि ये डिर गे और क्यों यो समझ से गल्म राखी और पांच गाम दूंगा थी ये फिर सकती साली हो जाएंगे तो दुरियोदिन ने कहा कि पांड़ों के लिए तो सुई की नौक टेका इतना जमीन नहीं है और उनको लेना है तो युद करकर ले लेगे अब इस बात से स्री करसंदी एक सुबद होगे गुसा आगा उनको कहन लगे हैं तो वाई एक सैतान पैदा होगा दरतराश्टर के तो इनसान नहीं है तो तो नास करना पैदा होगा नासक और अब कहां पांच गामर कीता दाराज तेरी बुदी वरिष्ट होगी तेरा सर्वे नास निकट है समझ लेना अब राजा के अंदर भी मान होता है अब दुर्योद्र ने सोचा कि ये मेरे को कटूचन बोल रहा है कि दुर्का का विक्ति इतनी दूर आके ये बकवाद कर रहा है दुर्योद्र ने कहा अपने सैनिकों से कि योधा हो इस करसन को पकड़ो और कैद में डाल दो अब जो ही दुर्योद्र का आदिस पाते हैं योधा लोग चले स्री करसन को पकड़ने के लिए श्रीकर्शन जी ने अपना विराट रूप दिखाया उस विराट रूप को देखकर ऐसे गबरागे कोई किदर पड़ा है कोई किदर पड़ा है देख नहीं सके उनके रूप को इतना तेज था और श्रीकर्शन जी उसभा से निकल आए और दोहर का चले गए अपने आत्माओं युद्ध की त्यारी होगी अब युद्ध की त्यारी हुई तो साथ अक्सोनी सेना तो पंड़ों की थी ग्यारा अक्सोनी सेना थी कौरूं की यानि ग्यारा क्रोड तर समझ लो एक वैसे समझने के लिए ग्यारा क्रोड सेना तर कौरूं की अर्दुन ने स्री कर्शन दी से का भग्वन मेरा रत दोनों सेनाओं के बीच में रोक दे और मैं देख लो मेरे सामने कौन टेकने वाला है ताकि मैं उसको फिर समार दें अची तरह है अब स्री कर्शन ने ऐसा कह करके सुनते ही दोनों सेनाओं के बीच में रत खड़ा कर दिया अपने आत्माओं वहाँ देखा सामने देखा बाई बती जे खड़े और बेहनों के पती बेहनोई और आपस में चाचेता हुआ कि बेटियां दूर नहीं होती सगे चाचेता हुथे वता है और सामने बेटियों के बते हुई यानि दामाद पती वहाँ खड़े अपने रिष्टेदार खड़े जिन तर सेने से मिला करते थे राम रमी होया करती थी प्यार से गुमन जाया करते थे वो उनके आते थे हम उनके जाते थे और आज इन को मारूंगा अब अरजुन के मन में साधु भावत्पन हो गया और मन में सोच लिया है बगवान इस युद ते अच्छा तो हम बिख्षया कान खा का गुजारा कर लें तो भी अच्छा है हम युद नहीं करूंगा और सारा स्रीर कामपन लाए गया वो अथियार आतें दनुश भी छूटिया और पीछे बैठिया जाकर रथ के पिछले हैसे में जहां रेष्ट होता है और कहां तो जहां लड़ने वाले कैबिन में खड़ा था तब स्री किरसन जी ने देखा कि अरजुन तो डिर गया तो पुन्यात्माओं जब तक ये रथ दोनों सेनाओं के बीच में खड़ा किया तब तक तो श्री किरसन का रोल है उसकी बाद क्या होता है कि उस काल ने देख्या कि अरजुन तो युद करनते मना कर गया और श्री किरसन पहले नहीं चाहवा था उसकी समझवता है कंप्रोमाइज कराने जा गया था कई बार युद नहीं होने देगा और अब ही अरजुन को लेच लेगा वापस उसी समय वो काल अपने ब्रह्म लोक से चल कर आया परेथ की तरह स्री किरसन में परवेश करके फिर आप बोलना लगया स्री किरसन के स्रीर में अपने अत्मा अर्दुन्द कहता है मैं युद नहीं करूँ और कितनी भी नमर बानी बोलता है स्री मद्वगत गीता अज्धाय नमबर एक के स्लोक नमबर 27 से आपको सुनाएंगे यह देखिएगा अज्धाय नमबर एक का और स्लोक नमबर 27 में कि अब पहले 26 को देखते हैं 26 में अब दोनों सेनाओं के बीच में तथा संपुन राजाओं के सामने रत उत्तम रत को खड़ा करके इस परकार कहा और किर्शन ने कहा कि इन जुटे युद्म जुटे कोरों को देख 26 में कहता है कि उनको देख के इसके बाद कुन्ती पर्थू पूतर अरजुन ने उन दोनों ही सेनाओं में सतीत ताउ चाचों को मामाओं को भाईयों को पूत्रों को पोत्रों को तो था मित्रों को सुस्रों को और सुहर्दों को भी देखा उन उपस्ति संपरुन बंद्वों को देख कर वे कुंती पूतर अरजुन अट्यन करुना से युक्त होकर सोक करते हुए ये वचन बोले अर्दुन ने ये वचन गोले थाई शुम्रतिस में हे कर्षन युद अक्षेतर में डटे हुए युद के विलासी इस सवजन समुधायो को देखकर मेरे अंग सथिल वे जा रहे हैं और मुक्षुका जा रहा है तथा मेरे स्रीर में कमपन रोमांच हो रहा है तीस में कहा हाथ से गांडिव धनस छूट गिर रहा है और तवचा भी बहुत जल रही है तथा मेरा मन भरमिच्छा हो रहा इसलिए मैं खड़ा होने के विस मैं भी समर्थ नहीं हूँ इकत्तिस में लक्षणों को भी मैं विपरिती देख रहा हूँ युद मैं सवजन समदायों को मार कर कल्यान भी तो नहीं देखता अपने आदमियान मार कहा है इस बता के वलाओ या मारा बत्तिस में कहा है एक एसन मैं ने तो विजे चाहता हूँ और ने रज तथा सुख को ही ए गोविंद हमें ऐसे राज जैसे क्या प्रियोजन अत्वा ऐसे भोगों से और जीवन से भी क्या लाब है तेतिस में हमें जिन के लिए राज भोग और सुखादी अभिष्ट हैं वे ही ये सब धन और जीवन की आस को त्याग कर युद में खड़े हैं ये तो मरने के लिए आगे और हम युद के लिए हम धन चाव हैं हमारे जैसा नीच नीच उद्वीश चौटिस में कहा कि गुरुजन चाटाउ चाचे लड़के और इस उसी परकार दज्दे मामे सुसर पौतर साले तथा और भी संबन्दी लोग हैं पत्पेंटीस में एमदु सुदन मुझे मारने पर भी यदि तीनों लोग के रज्द के लिए भी इन सब को मारना नहीं चाथा इसलिए पर्थवी का तो कहना ही जा क्या कहता है कि मुझे कोई नोग है लेकिन सब न मारने और तीन लोग का राज दे जाएंगे मैं वो भी ना लूँ पर त्वियाले का नद के फूकूँगा आगे देखो त्था तीस में हेज नारदन दर्तराश्टर के पूत्रों को मार कर मैं क्या प्रसंता होगी हमें क्या प्रसंता होगी इन अतायतियों को मार कर हमें पाप ही लगेगा 37 में का एतेव इमाधो अपने ही बांधो दर्तराश्टर के पूत्रों को मारने के लिए हम योग नहीं है क्योंकि अपने ही बंद कुट्रम के को मार कर हम कैसे सुखी होंगे 3849 मे यद पी लोब से बरष्ट चित हुए ये लोग कुल नास से उत्पन होने दोस को और मित्रों से विरोध करने में पाप को नहीं देखते हैं एजन अर्दन कुल के नास से उत्पन दोस को जानने वाले हम लोग इस पाप से उत्पने के लिए क्यों नहीं विचार करना चाहिए अपुला अत्माओ इस परकार कितनी प्यारी भासा बोल रहा है अर्दन अर्दन दा सादू हो गया पता उस नहीं के दुन उत्रेगी थी लड़न और लड़ान की अद्धैर नमर एक के सलोक चालिस में यहां तक कह दियार जोने कहते हैं बगवन मैं तन्यों सोच चाहूं हूँ कि ये दुरी हो दन मन न मार दें अब नी अथ्य का मार दें तीर मा मर जाऊं और मेरी मरतू यानि हार समझ लिए ये सारा जल्म बच जागा सब सेना मरने से बच जाएगी मेरी मरतू होने से पांडो युद नहीं करेंगे मैं ये चाहता हूँ कि मुझे मार दें ताकि इतनु का कल्यान हो जाए देखिएगा अध्याय नमर एक का सलोक नमर चालिस अध्याय नमबर एक का स्लोक नमबर यहां चालिस इसमें का कि ये दी मुझ सस्तर ही सामना ने करने वाले को सस्तर हाथ में लिए हुए दर्त राष्टर के पूत्र रन में मार डाले है तो वह मरना भी मेरे लिए अधी करलान का रखोगा रन भूमे में सोक से उदगन मनवाला अरदुनिस परकार कहकर वान सहीत दनुश को टाग कर रत के पिछले बाग में बैठिया अब दूसरे में क्या कहा है दिवतिय ध्याए अब दूसरे ध्याए में कहा है पर्थम सलोक में उस परकार करुणा से व्याप्त और आंसों से पूरण तथा व्याकुल नेतरों वाले सोक युक्तूस अरदुन के परती भगवान मदूसू दन ने ये वसन कहा दूसरे में क्या कहा के हे अरजुन तुझे इस समय यह मो किस से हे तूसे हुआ पराप्थ हुआ क्योंकि यह ने तो स्रेश पुरुशों को का दौरा आचरित है और ने सुरुग को देने वाला है और ने किर्थी को करने वाला है यह अरजुन नपूसंकता को मत पराप्थ हो तुझ मैं यह उचित नहीं जान पड़ती है यह परनतम हर्दे की तुछ दुरुबला तो दुरुबलदा को टिया कर युद के लिए खड़ा हुआ अब दूसरे धाय के चौथे पांच में छटे में कमाल कर दिया अब देखिएगा अज़धाय नंबर दो का सलोक नंबर चार में क्या कहा अरजुन ने हमया है और अर्थ काम रूफ भोगूं को ही तो भोगूंगा और यह भी नहीं जानते कि हमारे लिए युद करना और ने करना इन proneं और दोनों में से कौन सा स्रेष्ट है अथवा नहीं जानते उन्हें हम जीतेंगे वह हमको जीतेंगे और जिनको बारकर हम जीना भी नहीं चाहते वेही दरतराश्ट के पूतर हम अमारे सामने मुकाबले में खड़े हैं अब पुन्यात्मा लास्ट में ये कह दिया अर्जुन ने कि हम तो बिक्सा का अन मांग का खालेंगे पर इस राज की जरूत नहीं जो इतने बुरे कुकर्म से ऐसे जल्म से प्राप्त होगा हमको पुन्यात्मा ऐसे पिरिये वचन सुनके राख्याम पानी अर्जुन के यदि स्रीकर्सन जी होता तो रंद कहता चल भाई बहुत अच्छी बात है मैं तो पहले मना करूं था धन्य है तुझे आज बुदी आगी अपती कुछ भी ना बिगड़ा है नहीं उसी समय वो काल बोल रहा था स्रीकर्सन मा परवेश करके और वो कैसे परवेश हो जाता है इसका परमान आपको थोड़ा सा देंगे क्योंकि ये बहुत बड़ा कंसेप्ट है जब तक हमारे हर्दय में या बात नहीं जचेगी कि श्रीकर्सन की नहीं काल बोल रहा है हो ब्रहम बोल रहा है गीता जी को श्रीकर्सन मा परवेश करके तब तक हम इस पुवितर सद्गर्णत गीता जी को समझ नहीं सकते किसी सूरत में और इसलिए आपको ये समझाना सबसे पहले ये कलियर करना अचित समझता है ये दास के आप ये समझें कि गीता जी का ग्यान श्री कर्शन नहीं काल ने बोला अब देखिएगा स्री विश्णु पराण अब ये काल कैसे कमाल करता है ये बिर्मा रूप धान कर लेता है ये विश्णु रूप धान कर लेता है ये सीव रूप धान कर लेता है अब जैसे कोई विश्णु रूप में सतूती करते हैं विष्णु जी को सर्विस्वा मान कर सतुती करते हैं विष्णु रूप धान करके सामने पर गट हो जाता है तो वो सादक सोचते हैं ये स्री विष्णु जी ही परम पिता है परमात्मा है इसलिए ये कहीं उसको परबरम बोलते हैं कहीं विष्णु जी बोलते हैं यह देखिएगा यह श्री विश्णु पुराण गीता प्रैस गोरुपुर से प्रकासित है इसके अनुवाद करता है श्री मुनिन लाल गुप्त और यह कहां से प्रकासित है प्रकासित के मुद्रक है गीता प्रैस गोरुपुर गोविंद हनकारियल्य कलकुत्ता का संस्थान इसके 233 प्रश्ट पे पूर्व काल में त्रेता योग में एक बार अती वीशन देव असुर संगराम हुआ राक्ससों का और देवताओं का योद हो गया। राजा ससाद का जो पुरिंजे नामक पूत्र है उस अक्सत्रिय सरेष्ट के सरीर में में अन्स मातर से स्विम अवतिरिन होकर यानि उसमें परवेश करके कुछ समय के लिए संपुर्ण देतों का नास करूंगा तुम लोग पुरिंजे को डेतों के वद के लिए त्यार करो अच्छाइब 242 पे और कलियर है यही तिर्थिय चतूरतंस और तिर्थिय अध्यायतीन विश्री विश्मु प्राण 242 प्रिश्ट पे पुर्व कालमे मौने नामक छै क्रोड गंद्रव रहते थे उन्होंने समस्त नाग कुल के परधान परधान रतन और दिकार छिन लिये थे गंद्रव के प्राकरम से अपमानित उन नागे स्वरों दोवारा सतूती किये जाने पर उसके सर्वन करने से जिनकी विक्सित कमल दर्श आखें खुल गई है निंद्रा के अन्त मजागे हुए उन जलशाई भगवान ने सर्वेश्वर को प्रणाम कर उन से नाग गणों ने कहा भगवन इन गंद्रों से उत्पन हुआ हमारा भेकिस परकारसान थो तब आधी अनंत रहित भगवान प्रशोतम ने कहा यो नासव के पूतर मान धाता का जो यह पुरुकुथ पुरुकुथ नामक पूतर है उसमें परविष्ट होकर परियत की तरह उसमें परविष्ट होकर मैं उन संपुर्ण दुष्ट गंद्रों का नास कर दूँगा विष्णों भगवान बोले यानि वो विष्णों रूप में काल आकर खड़ा हो गया और गंद्रों से नागों से कह गया नागवन सी जो विखती थे कि मैं उन सब को मार दूँगा पुरुकुत्स के सिरीर में मैं खुद परविष्ट होँगा भूत की तरह परविष्ट करकर परविष्ट करकर उनको मार दूँगा तो ऐसे वो काल भगवान स्री किरसंग जी में परविष्ट कर गया और उस ने गीता जी का ग्यान उसकाल न दिया बलो सत्गुर्देव परमपिता परमात्मा कबीर परमेश्वर जी कबीर देव वो परम अक्सर बरम वो कम्पलीट गौड है पूर्न परमात्मा है वही आकर के हमें यथारत ग्यान परचार करते हैं यथारत ग्यान बताते हैं और एक तत्वदर्शी संत की भूमी का करके वो पूर्न परमात्मा सद्गरंथों को भी यथारत रूप में वही समझाते हैं जैसा की परसंग चल रहा है कल के सत्संग से कि परमेश्वर कबीर देव जी एक जिन्दा महत्मा संत के रूप धारन करके तत्वदर्शी संत रूप में धर्मदास जी को मतुरा में मिले धर्मदास जी गीता जी के नित पाठ किया करते थे गीता जी का और यथारत ग्यान से आपरीचित थे वो पुन्यात्मा थी अच्छी आत्मा थी भगवान को चाने वाली थी जैसा कि वेदों ने भी प्रमान किया कि वो प्रमात्मा अपनी प्यारी आत्माओं को अच्छी आत्माओं को दर्ड भगतों को स्वेमा करके सत लोग से आकरके मिलता है फिर उनको ये थार्स ज्यान करवाता है उसी अपने उदेश से अनुसार परमात्मा बनार्च में आई हुए थे सन तेरा सो ठाणुमा में परगट हुए एक कमल के फूल बालक रूपधार्ण करके और लीला में फिर उनको नीरु नीमा नाम के जुलाहा दमपती उठा लेगे जो नी संतान थे तो वहां परमात्मा लीला में स्रीर में बड़े हुए एक लीला करते हुए अतिथी रूप में परमात्मा आते हैं कुछ समय एक मनुस की तरह जीवन जी कर मनुस की तरह क्रिया करके तत्व ग्यान तत्व दर्शी संत की भूमिका करके यथारत ग्यान सुक्सम बेद को वली पिबद करवा जाते हैं उसी दृष्टी काउन से वो आई हुए थे तब अपनी प्यारी आत्मा धर्मदास जी को मिले अब धर्मदास जी को परमातमा ने बताया कि गीता जी का ग्यान किस ने बोला तब धर्मदास जी कह रहे थे श्रीकरसन जी ने बोला परमातमा ने बताया श्रीकरसन जी के स्रीर में परवेश करके उस काल भगवान ने जो महाविशनो कहलाता है उस काल भगवान ने जो बिर महाविशनो महिश से भिन भगवान है उस ने स्री किरसन जी में प्रेट की तरह पर्वेस करके गिता जी का ग्यान बोला और युद करवाने के लिए सारी अठकल लगाई जबकि स्री करसन जी युद नहीं करवाना चाहते थे अब जैसा कि आपने पर्मान देखा वो कैसे प्रेतवत प्रवेश कर जाता है आपने कल देखा कि जैसे राजा ससाद के स्रीर में और फिर देख़ी का विश्णु प्राण ये है पवित्र विश्णु प्राण गीता प्रेश गोरकपुर से प्रकासित है प्रकासक एमे मुद्रक गीता प्रेश गोर्खपुर गोविद भुहन कारिया लेकलकत्ता का संस्थान यहां से प्रकासित है और इसके अनुवादक है इनके अनुवादक और देखेगा कौन है अनुवादक है श्री मुनी लाल गुप्त इसके प्रेश नमबर 233 कर कल भी दिखाया था आज स्फिर दिखाना पड़ेगा क्योंकि कल ये अधूरा रह गया था प्रकरन श्री विष्णु पुराण दूसरा ज्याय और चतूर थंस प्रिश 233 नीचे आईएगा यहां से शुरू करते है पुर्वे काल में त्रित्ता युग में एक बार अति भीष्ण देव असूर संगराम हुआ देवता और राक्ससों का युद्ध हुआ उसमें महाबलवान डैत्य गण से प्राजित हुए देवताओं ने भगवान विष्णु की अरादना की ये भगवान विष्णु ये काल की अरादना की ये दिखाएंगे भी आपको तब आदी अनंत सुन्य असेस जगत परती पालक स्री नाराण ने देवताओं से परशन होकर कहा आप लोगों का जो कुछ अभिष्ट है वह मैंने जान लिया है उसके विशे में यह बात सुनिये राजरिसी ससाद का जो पुरंजे नामक पूतर है पुरंजे उस अक्षेत्रिय स्रिष्ट के स्रीर में पुरंजे के स्रीर में अक्षेत्रिय स्रीर में मैं अन्स मातर से अवतिरिन होकर उसमें परवेश होंगा बढ़ूँगा उसके स्रीर में प्रेत की तरह परवेश होंगा अवत्रिन होंगा उन संपुर्ण देत्यों का नास करूंगा अधे तुम लोग पुरंजे को देत्यों के वद के लिए त्यार करो यानि तुम पुरंजे को ट्यार करो और मैं उसमें प्रवेश होँगा और उनको फिर मार दूँगा राक्ससों को अब 242 प्रिष्ट कर देखें यह है चतुरत अंस और तिर्थी अज्याय और श्री विश्णो प्राण इस 242 प्रिष्ट पे हम दिखाएंगे तीसरा ज्याय यहां से शुरू होता है पूर्वे काल में रसातल में मौने नामक 6 करोड गंध्रव रहते थे उन्होंने समस्त नाग कुल के परधान परधान रतन और अधिकार छिन लिये थे गंध्रवो के प्राक्रम से अपमानित उन नागेश्वरों दोवारा सतूती किये जाने पर उसके सर्ण करने से जिनकी विक्सित कमल दर्शे आँखें सदर साँखें खुल गई है निंद्रा के अंत में जगेवे उन जल्शाई भगवान सर्वदेवेश्वर को प्रणाम कर उनसे नाग गंध्र ने कहा यानि सतूती की नागों ने बगवन इन गंध्रों से उत्पन हुआ हमारा भैकिस परकार सान्त होगा तब आदी अनंत रहित बगवान पुरशोतम ने कहा यूव नासव के पूत्र मान धाता का जो पुरकुत्स नामक पूत्र है उसमें परविष्ट होकर मैं उसमें परवेश करकर मैं उन संपुर्ण दुष्ट गंध्रों का नास कर दूँगा पुर्यत की तरह परवेश होँगा पुरकुत्स के स्रीर में और फिर उनको मैं मारूँगा कौन कहते हैं ये महाविष्णू जो बिर्माविष्णू महेश से भिन है अब यहाँ ये कलियर करना है कि ये कौन बोल रहा है ये बिर्माविष्णू महेश से अलग जो महाविष्णू क्योंकि शिवपरान के अंदर महाशिव की महिमा है वो बिर्मा विश्णु महेश से अलग भिन है ऐसे इसमें महा विश्णु की महिमा है वो बिर्मा विश्णु महेश से कोई और है वो बोल रहा है यह देखिएगा प्रिश्ण नंबर 32 पे वो इनसे भिन है कोई यह प्रिश्ण नंबर 32 प्रश्ण नबर 32 पे श्री विश्णु प्राण अध्याय नौ और पर्थो मन्स जिस एभूत पूरव देव की ब्रमा विश्णु और सिव रूप सक्तियां हैं वही भगवान विश्णु का प्रमपद है जिस एभूत पूरव देव की ब्रमा विश्णु और सिव रूप सक्तियां हैं ये ब्रमा विश्णु शिव और हैं और वही भगवान विश्णु का प्रमपद रूप है ये सर्वेश्वर, ये सर्वभूतात्मन, ये सर्वरूप, ये सर्वधार, ये चूट, ये विश्णो ये वो विश्णु है जिस विश्णु के बारे में कहा जा रहा है ये विश्णु बोल रहा है, ये काल बोल रहा है, बिर्मा विश्णु महें से अलग है ए विष्णों हम भगतों पर परशन होकर हमें दस्थन दीजिए अब प्रार्थना करता खुद मान रहा है कि बिर्व महा विष्णों और सीव से रूप सक्तियां है वह है भगवान विष्णों का परंप रूप है वही पर भगवान विष्णों का परंप रूप है यानि इन से अलग है कोई और, एक सो दो तीन पर देखें, यह है एक सो दो प्रेष्ट, शिरी विष्णु प्राण, अज्धाय बाइस, पर्था मन्स, यहां देखो एक सो दो प्रेष्ट पे, यह बर्मन, बर्म महा विष्णु और शिव, बर्म की परधान सक्तिया हैं, यह बर्म, हमने यह सिद्ध करना है कि बर्म उसम परवेश करके बोला था, किर्शन में, महा विष्णु कहो, काल कहो, बर्म को, बर्मन, बर्म महा विष्णु और शिव, बर्म की परधान सक्तिया है उन से जिए देवघण हैं और उनके अनंतर दकसादि परज़ा पतिगण हैं अब देखो प्रश्ट नमर 103 पर हे महाभाग ये सर्वय ब्रह्म में है विश्णु भगुण शिरी विश्णु भगवाण ब्रह्म में है अब हमने यही सिद्ध करना है कि जो ब्रहम है वो ये काल है और इसी को महा विशनु बोलते हैं ये अज्ञान तावस आप देखिए 128 प्रिष्ट पे कलियर हो जाता है स्रीविशनु परान अज्ञाय साथ और आठ अज्ञाय साथ मसं दिखाएंगे और प्रिष्ट नंबर 128 पे अज्ञाय नंबर साथ आठ आगे सरू होता है जिस से यह संपूर्ण जगत उत्पन हुआ है जो स्वम जगत रूप से सथीत है जिसमें यह सथीत है तथा जिसमें यह लीन हो जाएगा वह परवर्म ही विश्णु भगवान है अब देखो आगे फिर यह ब्रम विश्णु महिद से अलग है उसे को कभी ब्रोप बोल देते हैं कभी विश्णु भगवान हो ही पर ब्रम ही विश्णु ही विश्णु का परम धाम परमरूप है अब कहने का भाव यह है कि जो जिस विश्णों के बारे मैं ये सतूती करके कहा और जिसने ये कहा कि मैं पुरंज के स्रीर में प्रवेश आवतिर्ण होंगा और उसमें प्रवेश करके गंध्रहों का नास करूँगा असरों का नास करूँगा फिर 242 पर पर जिसकी सतूती की वही काल रूपी ब्रहम वो महावी सुनो कह रहा है वो ब्रहम कह रहा कि मैं प्रुकुद्स के स्रीर में कुद्स समय के लिए पर्वेश करका भूत की तरह और उनका गंद्रहों का नास कर जूँगा तो इसे सिद हुआ के स्री करसन में वो ही पर्वेश करके और यह गीता के अगान दे रहा है ब्रहम स्री करसन को पता भी नहीं मैंने गीता जी में के बोला था अब खुड़ा सा परसन यह बीच में दिखाएंगे कि श्री कर्शन जी को यह पता है नहीं मैंने गीता में के बोला था देखिए श्री संक्सित महाबारत संक्सित महाबारत दिवित्य खंड गीता प्रेश गोरखपुर संक्सित महाबारत दिवित्य खंड गीता प्रेश गोरखपुर संपादक तथा संसोदक जय द्याल गोएंदका जो गीता जी कानवादक है वो इसी महाबारत कानवादक है प्रकासके में मुद्रक हैं गीता प्रेस गोरकपुर गोविद भौनकारिया लेकल कुत्ता का संस्थान इसके 666 प्रेस्ट पे अरजुन का स्रीकर्षन से गीता का विसे पूछना और स्रीकर्षन का अरजुन से सिद महरसी और कस्चप का समवाद जनमेज जैन पूछा सत्रूँ का नास होने के बाद जब मात्मा स्रीकर्षन और अरजुन सभा में बैठे थे यानि माहा भारत खितम हो चुका था, वारतालाब कर रहे थे, उस में उनमें क्या बात चीत हुई, वैस्पायन जी बोले, वैस्पायन जी ने कहा राजन, शीरी कृस्ण के सहीत, अर्जुन जब अपने राज्ये पर पूरा जीकार प्राप्त कर लिया, तो वे दीव सभा भव अनन्द के साथ रहने लगे, एक दिन सवर जनों से घिरेवे वे दोनों मित्र, सविच्छा से गुमते गुमते सभा मंडप के ऐसे भाग में पहुँचे जो सुरुक के समान सुन्दर था, पांडु नंदन अर्जुन, शीरी कर्शन के साथ रहकर बहुत प्रशन थे, उन्ह जब युद का आवसर उपस्तित था, उसमें मुझे आपके महत्यम का ग्यान और इस्वरिय सरूप का दर्शन हुआ था, किन्तु के सव, आपने सनेवस मुझे, पहले मुझे जो ग्यान का उपदेश दिया था, गीता जी का ग्यान दिया था, वह सब इस समय बुधी के दोस से भूल गया है, उन विश्यों को सुनने के लिए बारंबार मेरे मन में उतकंठा होती है, इदर आप जल्दी ही द्वार का जाने वाले हैं, अतै पुने ये सब विश्यों मुझे सुना दीजिए, वह गीता जी का ग्यान फिर सुना दीजिए, वैस्पयान जी कहते हैं, अर महातेशी स्री करसन ने उने गले से लगा कर इस परकार उतर दिया, श्री करसन बोले कि उसमें मैंने तुम्हें अत्यंद गोपनिये विसे का सरुन करा था, उसमें गीता मैं, अपने सरूप भूत धर्म सनातन पुर्शोतम तत्व का प्रिचे दिया था, और नित लोकों का भी बर्नन किया था, किन्तु तुमने जो अपनी ना समझी के कारण उस उपदेश को याद नहीं रखा, ये जानकर मुझे बड़ा खेद हुआ है, लेकिन सुम्हें क्या कहते हैं स्री करसन जी, कि उन बातों को अब पूरा-पूरा समन होना संभाव नहीं जान पड़ता, प अब मेरे लिए उस उपदेश को जयों का तुम दुरा देना कठीन है, क्योंकि उस समय योग योग थोकर मैंने परमातन तत्वका वर्णन किया था, ग्यान सुनाया था, अरजब युद के मैदान में योग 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 तो हो सका है इनसान, अब शानती एक सेतर में क्या दि फ़ ग्यान हो प्योग हो सकाइबी क्या ते एक सेतरामात तत्यर था, दे सकती।